You know what is the best part? आज ये जो मीटिंग चल रहा है इसमें there are 30 participants. So इसका सबसे ज्यादा Best पार्ट क्या है कि हम लोग सबने इस कोर्स को जल्दी स्टार्ट किया है, ठीक है। We have, we all have started this course early. तो let me just guide you little bit. जैसे अच्छा, मैं अगर छोटा दिख रहा हूं ना, सो आप लोग सब ना मेरे को पिन कर लो। तो मेरे को पिन करने से क्या, there is a feature in Google Meet of pinning. तो अगर आप लोग मेरे को पिन कर लोगे तो फिर क्या होगा, आप लोग को खाली मैं दिखूंगा, ठीक है, ओके। नहीं सर, हमको तो बाकी लोग को भी देखना है ना, दे, पहले मेरे को इंपॉर्टेंस दो, ठीक है। तो देखो, ये मैंने आप लोग के लिए लिखा है क्योंकि आप लोग सब एकदम फ्रेश आए हैं, एकदम ताजा, ठीक है। तो CS1 एक ऐसा पेपर है, जैसे मैंने जब एडमिशन लेने के टाइम पे आप लोग सबको बोला होगा बहुत डिफिकल्ट पेपर है, ऐसा है वैसा है। अब तो एडमिशन हो गया ना, अब सच बात बोलने का टाइम आ गया है अब, क्योंकि पैसा मेरे पास आ चुका है। यस, तो अब, अब सच बात बताएं, CS1 जैसा पेपर में ना फेल होने के लिए एक टैलेंट चाहिए होता है। क्या आप में है वो टैलेंट? क्योंकि, क्योंकि CS1 syllabus भी छोटा है, कॉन्सेप्ट्स भी उतने तगड़े नहीं है, तगड़े मतलब उतना कुछ डिफिकल्ट वाला चीज इसमें कुछ नहीं है कि आप लोग को बहुत ज्यादा कुछ, आ, टफ सा कुछ आ जाएगा एग्जाम में या फिर कुछ अनदेखा सा आ जाएगा, ऐसा कोई बात नहीं है, ठीक है। तो CS1 हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं सितंबर मिड में, ठीक है। रफली दिसंबर एंड तक हम लोग का 100% ऑफ द सिलेबस पूरा खत्म हो जाएगा, ठीक है। Duration जो रहेगा हम लोग का वो रहेगा लगभग 175 से 200 आवर्स का एक बार के लिए। फिर जो last moment review class, mock discussions और जो one to one doubt class वगैरह चलता है, तो एक बार अगर आपको पूरे सिलेबस को अच्छे तरीके से करना है, you need 200 hours of preparation time for CS1. There are two examinations. Currently we are not having any information regarding how will the, uh, examinations be conducted. So it can be online also. So again you all need to practice typing.
ओके, और अगर ऑनलाइन होगा तो Paper A और Paper B दोनों घर से होगा। यस, नो, ठीक है, ऐसा कभी मत चाहना कि ये सब एग्जाम्स घर से हो, ठीक है। तो पहले जैसे होता था पता है, उतना टेंशन नहीं रहता था टाइपिंग करना है कि फिर क्या आएगा, मतलब क्या रहता था, एक आप एग्जाम हॉल में जाके जब तक एग्जाम नहीं देते हो ना, तो वो चीज क्या होता है ना, आपको लगता रहता है कि यार कैसा गया कैसा गया, ठीक है। तो अभी as of now we don't have any information. As per my experience, the students those who are giving from the Indian institute, the institute will definitely come up with the physical form of exams, but for IFOA we don't have any information, ठीक है। दे मे टर्न अप की Paper A हम लोग फिजिकल में करेंगे एंड Paper B तो शुरू से ही ऑनलाइन होता है, ठीक है। पहला चीज ये हो गया। उसके बाद कितना पढ़ना है और क्या-क्या पढ़ना है ध्यान देना। Paper A है और Paper B है। सर Paper A में क्या-क्या है? Paper A में स्टार्ट करेंगे हम लोग प्रोबेबिलिटी या फिर रैंडम वेरिएबल से। माने सर मेरा इलेवन ट्वेल्व में स्टैट्स नहीं था तो क्या मैं CS1 में अच्छा कर सकता हूं? यस। ऐसा मैंने आपको बोला क्या कि आपको पहले कुछ आना चाहिए? ऐसा कोई बात नहीं कि आपको पहले कुछ आना चाहिए ये कोर्स करने के लिए। एकदम पूरा बेसिक, एकदम पूरा स्क्रैच से हम लोग आज स्टार्ट करेंगे। तो आपको ऐसा कोई भी चीज है जो आपको, माने आपको ऐसा नहीं लगेगा यार ये तो मेरे को आना चाहिए, ठीक है। पहला चीज ये। उसके बाद में Paper B में क्या है? Paper B में आर Programming है। सर कोडिंग एक्चुअल में पता है आपको जिस तरीके से कराया जाएगा ना, जैसे मान लीजिए पहला क्लास में हम लोग ये पढ़ाते हैं कि आर होता क्या है, आर है प्रैक्टिकल लेकिन थ्योरी क्लास चलेगा उसमें, आर होता क्या है, उसके एडवांटेजेस, उसके डिसएडवांटेजेस, आर कहां मिलता है, उसको डाउनलोड कैसे करते हैं, कैसा दिखता है। तो पहले से पहला चैप्टर, पहला क्लास में ऐसे नहीं होता कि पहला चैप्टर निकालिए, वैसे नहीं होता है। पहले आपको 20 घंटा का पूरा प्रॉपर ट्रेनिंग दिया जाएगा आर में, ठीक है, कि आर क्या होता है, कैसे करते हैं, कहां से डाउनलोड होता है, आर के बेसिक फीचर्स, उसके एडवांस फीचर्स, फिर जाके आपको पूरा चीज चैप्टर वाइज स्टार्ट किया जाएगा। Paper A में अगर अच्छा कमांड आ गया तो Paper B में उतना डिफिकल्टी आपको नहीं होगा। तो डे वन से ये चीज समझ के चलिएगा कि Paper A के सारे कॉन्सेप्ट्स को बहुत स्ट्रॉन्ग करने हैं। And there are three things as per the, मतलब अगर मान लेते हैं एमएस वर्ड पे एग्जाम होता है तो there are three things which you need to take care of is your paper A and paper B and your MS Word typing, ठीक है। आपको पता है अभी भी एग्जाम्स चल रहे हैं, CS1 का एग्जाम है कल, Paper B का, Paper A का एग्जाम टफ आया है, लेकिन आप अगर किसी से भी ये पूछोगे कि कितना टफ आया ये बताओ तो, तो आपको बोलेगा नहीं यार देख 16-17 नंबर का थोड़ा आउट ऑफ द बॉक्स दिया था, उसमें से भी मैंने कुछ कुछ अटेम्प्ट किया है और बाकी डुएबल था। तो ये जो है ना, ये हमेशा हर पेपर में होगा।
क्योंकि आपको ये इलेवन ट्वेल्व का exam नहीं दे रहे हैं। This is not eleven and twelve का exam जो एक साल पूरा रट लिए चीजों को और कर लिए। ये प्रोफेशनल exam है। हजार टाइप के सम करो, हजार टाइप के सम, एडमिशन के टाइम पे चलो हम ऐसा बोल भी देते हैं कि एकदम सब कुछ मेरा किताब से आएगा, लेकिन ऐसा पॉसिबल नहीं है। आप हजार टाइप के सम करिए, आपको exam में एक नया सम देखने को जरूर मिलेगा। क्योंकि अगर मान लो आप लोग जब वर्क, आप लोग जब काम करोगे तो क्या उसका कोई किताब है कि ये देख के यहां से कॉपी करना है किताब में? ऐसा तो नहीं है। आपको वहां पर अपना जजमेंट लगाना पड़ेगा, आपको अपना एक्सपीरियंस क्या होता है, यही तो होता है, आपको अपना जजमेंट लगाना पड़ेगा, आपको सोच सोच के सारी चीजों को करना पड़ेगा। ठीक है, CS1 का जो करिकुलम है अगर आप लोग देखेंगे तो उसमें क्या है, प्रोबेबिलिटी है, रैंडम वेरिएबल है, डिस्ट्रीब्यूशंस है। प्रोबेबिलिटी मतलब एकदम पूरा बेसिक प्रोबेबिलिटी से हम लोग स्टार्ट करेंगे and will go till Bayes theorem. ठीक है, उसके बाद में रैंडम वेरिएबल, अलग अलग टाइप के डिस्ट्रीब्यूशंस। अब पता है कॉलेज के सिलेबस में और यहां पर क्या फर्क है? कॉलेज में आपको यह पढ़ाएगा कि ये डिस्ट्रीब्यूशन आया कहां से, बट यहां पर हम लोग इस चीज को लेकर कंसर्न नहीं कि डिस्ट्रीब्यूशन आया कहां से, ये डिस्ट्रीब्यूशन को अप्लाई कहां करना है, this is our task now. ये डिस्ट्रीब्यूशन को अप्लाई कहां करना है, this is our task now. अलग अलग टाइप के आपको 15 से 20 डिस्ट्रीब्यूशंस पढ़ाए जाएंगे। ठीक है, पॉइजन, नॉर्मल, गामा, ठीक है, काई स्क्वायर, ये कुछ कुछ नाम्स है, negative binomial, binomial, geometric, hyper geometric, ठीक है। उसके बाद में जनरेटिंग फंक्शंस, कुछ जनरेट होने का फील आएगा, प्रोबेबिलिटी या फिर मोमेंट्स। मोमेंट्स का मतलब क्या होता है, मीन वेरिएंस, सब पढ़ाऊंगा। उसके बाद में जॉइंट डिस्ट्रीब्यूशन, जॉइंट डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है, जब दो वेरिएबल्स का काम एक साथ होगा, जॉइंट डिस्ट्रीब्यूशन। अच्छा एक बात बताता हूं, अगर मान लो तुम लोग कभी बाजार जाते हो तो मान लो वहां पर बहुत सारा सामान खरीदा, 100 रुपया का, 150 रुपया का, 200 रुपया का, कोई तुम लोग से अगर कभी पूछता है कि यार बताओ कितना रुपया खर्चा हुआ, तो तुम लोग एक अप्रॉक्स बोलते हो ना कि यार अप्रोक्सीमेटली मेरा इतना लगा है।
ठीक है, अगर मान लो तुम लोग डेली सेंटर आ रहे हो, चाहत अगर डेली सेंटर आती एक महीने तक, कभी उसको मान लो 20 मिनट लगता, कभी उसको 25 मिनट लगता, कभी उसको एक घंटे लगते, तो रफली अगर उससे कोई दिन उसकी मम्मी पूछती है कि बेटा बताओ कितना टाइम लगेगा, तो एक अप्रॉक्स बोलेगी ना वो कि अप्रोक्सीमेटली इतना टाइम लगता है। तो central limit theorem, central limit theorem basically क्या करेंगे हम लोग यहां पर, ट्राई करेंगे अप्रोक्सीमेटली नॉर्मल करने का चीजों को। ठीक है, जहां पर कुछ भी काम नहीं आता है ना, वहां पर नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन काम आता है। ठीक है, उसके बाद में कंडीशनल एक्सपेक्टेशंस, कंडीशनल एक्सपेक्टेशंस। ठीक है, आज मान लो तुम लोग से, तुम लोग अभी जैसे कोई भी एग्जाम अगर देते हो तो तुम लोग को अगर मान लो पूछता है कि कितना आ जाएगा, अगर तुम लोग बोलते हो मेरे को तो 92 आना चाहिए, तो तुम लोग एक एग्जैक्ट एक पॉइंट एस्टिमेट दे रहे हो, पॉइंट एस्टिमेशन। बेसिकली एक चीज देखना, x follows Poisson lambda, घबराइएगा मत, घबराइएगा मत बिल्कुल। X follows Poisson lambda, sir जहर, no no no, Poisson is different. X follows Poisson lambda, तो ये जो लैम्डा है ना, ये इस डिस्ट्रीब्यूशन का पैरामीटर है, इसको हम लोग को एस्टिमेट करना है बेस्ड ऑन सैंपल डेटा। ठीक है, स्टैटिस्टिक्स में, मैथमेटिकल स्टैटिस्टिक्स में, आज जैसे मान लो मैं तुम लोग को बोलता हूं कि a lot of Mumbaikars here, Mumbaikars, Delhikars, समझ गए ना, मतलब people from Delhi, Mumbai, Chennai, Bangalore, okay. तो अगर मैं ये बोलता हूं कि मुंबई के लोगों का एवरेज आईक्यू, ठीक है, तो उसको निकालने के लिए मैंने 200-250 लोगों का सैंपल लिया और उसके बेसिस में 120 आया। फिर मैं बोलता हूं वेस्ट बंगाल के लोगों का एवरेज आईक्यू, तो अगर मुंबई के 120 है तो लगभग 95 आना चाहिए। ठीक है, तो ये जो है थोड़ी ना सबका हम लोग आईक्यू जाके चेक करेंगे, नहीं, हम लोग क्या करते हैं, सैंपल उठाते हैं। आज ये जो 30, अच्छा 31 हो गया, वाह वेरी गुड, 31, ये जो 31 बच्चे जो यहां पर बैठे हैं, 31 स्टूडेंट्स जो यहां पर बैठे हैं, तो अगर मान लो मेरे को ये चाहिए कि यहां पर आप लोग सबका बोर्ड में कितना मार्क्स आया, तो 31 तो मैं फटाफट सबसे पूछूंगा, एवरेज कर लूंगा, आ जाएगा। बट अगर मान लो ग्रुप में देखो तो कितना सारा लोग है, सबसे थोड़ी ना पूछेंगे। मैं क्या करूंगा, सब मान लो यहां पर सैंपल बोलूंगा, सब लोग अपना मार्क्स लिखो, तो पहला 5, तो एक छोटा सा सैंपल के बेसिस में बोल सकता हूं हाँ भाई यहां पर जितने भी लोग बैठे हैं सबका 90 एक अप्रोक्स, मतलब वो चीज है। सो उस तरीके से हम लोग एस्टिमेट करते हैं चीजों को, ठीक है। इसके बाद में आता है कॉन्फिडेंस इंटरवल। तो कॉन्फिडेंस इंटरवल का मतलब क्या है? कॉन्फिडेंस इंटरवल का मतलब क्या है? कॉन्फिडेंस इंटरवल का मतलब है, जैसे मान लो तुम लोग कभी exam दे के आए, तो जैसे मान लो मेरे मम्मी पूछती है कि बेटा exam में कितना आ जाएगा, तो मैं बोलता हूँ मम्मी 90% तो लग रहा है कि 70 और 80 के बीच में आना चाहिए, कुछ ऐसा ही कोट करते हैं ना हम लोग, लाइक मेरे को लग रहा है। अब तुमको जो लग रहा है that is not a sure event, you have some degree of confidence. मैं, मेरे को लग रहा है 95% मेरे को लग रहा है कि 80 और 85 के बीच में आ जाना चाहिए। तो इसका मतलब क्या है, हम लोग एक इंटरवल में कोट करें कि इसके और इसके बीच में हो सकता है, एंड वो श्योर इवेंट नहीं है, वो श्योर इवेंट नहीं है, मैंने एक डिग्री ऑफ कॉन्फिडेंस के साथ वो बात बोला है। हम लोग बोलते हैं हमको लग रहा है, लग रहा है का मतलब क्या है, सम डिग्री ऑफ कॉन्फिडेंस। कोई बोलता है एकदम लग रहा है, मतलब डिग्री ऑफ कॉन्फिडेंस ज्यादा है। उसके बाद में हाइपोथेसिस टेस्टिंग, ठीक है। अब मैं, अब मैं एक स्टेटमेंट दे रहा हूं, सुनना, ध्यान दो लतिका, ध्यान दो, मैं एक स्टेटमेंट दे रहा हूं, सुनना। The average marks of all the students studying CS1 in their board class 12 maths examination is 90. तो अब ये स्टेटमेंट ट्रू भी हो सकता है, फॉल्स भी हो सकता है। हम लोग सब बच्चों का एवरेज हाइट 5 फुट 4 इंच है, तो ये एक स्टेटमेंट हुआ। अब इसको टेस्ट करना है मेरे को, ठीक है। वो चैप्टर जो तुमको बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंस दे CS1 में, वो कॉन्फिडेंस इंटरवल, वो हाइपोथेसिस टेस्टिंग, माने इतना इजी है, मतलब अगर अपना छोटा भाई बहन को बैठाओगे तो वो कर देगा, ठीक है। इसके बाद में आएगा, अच्छा एक और चीज देखो, जब x का वैल्यू वन है तो y का वैल्यू टेन है, जब x का वैल्यू टू है y का वैल्यू ट्वेंटी है, जब x का वैल्यू थ्री है y का वैल्यू थर्टी है। इसका मतलब क्या है? X वन से बढ़ रहा है तो y दस से बढ़ रहा है। तो इसका मतलब क्या हुआ? ये एक स्ट्रेट लाइन हो गया, y is equal to ten x, ठीक है, y is equal to ten x, correlation regression, correlation regression. एक छोटा सा एग्जांपल लेते हैं, तुम लोग कमेंट बॉक्स में बताना, ठीक है, कमेंट बॉक्स में बताना, बच्चा का, बच्चा का वजन के हिसाब से उम्र बढ़ता है कि उम्र के हिसाब से वजन बढ़ता है? कमेंट बॉक्स में बताइए प्लीज। यहां पर कौन सा इंडिपेंडेंट वेरिएबल होगा और कौन सा डिपेंडेंट वेरिएबल होगा? बच्चा का उम्र के हिसाब से वजन कि वजन के हिसाब से उम्र? उम्र के हिसाब से, with age weight increases, age is independent, age independent, age के अकॉर्डिंग उम्र, age, age, very good, very good. But for girls specially this is not true always कि उनका एज बढ़ रहा है तो उनका वेट भी बढ़े। जैसे मेरा तो बढ़ता है, ठीक है, मेरा तो बढ़ता है, तो वैसे तो it is not always true, ठीक है, लेकिन हाँ यहां पर समझ में आ रहा है that age is independent and weight is dependent, ठीक है, तो ओके, ठीक है, तो ये कोरिलेशन रिग्रेशन। उसके बाद में ये तो था हम लोग का पुराना, जैसे सी टी थ्री जो था वो उसका सिलेबस है, बट नया टॉपिक्स भी आया है जो सी टी सिक्स से आया है CS1 में। क्या क्या है वो? सबसे पहला है बेजियन स्टैटिस्टिक्स, क्रेडिबिलिटी थ्योरी, ठीक है, ईबीसीटी, नाम सुनोगे ईबीसीटी का? एम्पेरिकल बेस्ड क्रेडिबिलिटी थ्योरम, क्या ढांसू सा नाम रख रखा है, है कुछ भी नहीं, फॉर्मूला बैठाना है, दो मॉडल है, फॉर्मूला बैठाने का दस नंबर बारह नंबर देगा, क्या ढांसू सा नाम रख रखा है एबीसीटी, एम्पेरिकल बेस्ड क्रेडिबिलिटी, कुछ है नहीं। ये देख रहे हो ना क्रेडिबिलिटी थ्योरी, इन्हीं चीजों की वजह से तो मेरे को इतना कॉन्फिडेंस है कि हम लोग सब पास हो सकते हैं। One of the highest pass percentages in the industry हम लोग का CS1, क्योंकि ऐसा कोई डरने वाला बात नहीं, कोई घबराने वाला बात नहीं है, ठीक है। हो सकता है कुछ कुछ बच्चों का फर्स्ट अटेम्प्ट में नहीं हो, बट आप उनसे कभी पूछिएगा, I am not here to demean anyone. आप उनसे पूछिएगा कि क्या तुम्हारा प्रिपरेशन अच्छा था, वो खुद बताएगा कि नहीं यार मेरे को थोड़ा सा प्रैक्टिस का कमी था, या फिर मेरा एमएस वर्ड में कुछ टाइपिंग में मेरे को इशू आ रहे थे, या फिर मेरे को आर Programming अच्छे से समझ में नहीं आया था। ये सब केसेस डिफरेंट है। मैं आपको क्या केस बता रहा हूँ समझिए। आपका आर Programming पूरा अच्छा से, अच्छा एक मैं कंप्लीट कर लेता हूँ पहले इसको। और एक है जीएलएम। हल्का सा तुमको अगर कोई टॉपिक लगे कि यहाँ थोड़ा डिफिकल्ट है तो वो जीएलएम है, ठीक है। CT6 में भी थोड़ा डिफिकल्ट था और यहां पर भी थोड़ा सा, एक्चुअली समझो बात को, पहला पंद्रह तो बहुत ईजी हो जाता ना, तो कुछ तो देगा ना, तो वो जीएलएम दिया, ठीक है। तो वैसा कोई बात नहीं है, lots of sessions are taken, so that is not a problem. तो ये पूरा मोटा मोटी सिलेबस है, इसी को हम लोग को 16 चैप्टर्स है टोटल में, तो इसी को हम लोग को आपका थ्योरी में करना है और इसी को हम लोग आपको आर में करेंगे, ठीक है। अब मेरा बात को एकदम ध्यान से सुनना। माने कॉलेज वाले भैया दीदी तो होंगे जो उन्होंने आपको मेरा नाम सजेस्ट किया, या फिर मान लो आ, कुछ भी, मतलब भैया दीदी हमेशा गाइड करने के लिए तो आते ही हैं, तो बोलेंगे देख यार बहुत डिफिकल्ट है, एकदम फर्स्ट डे से ही do four mark and six mark question. वैसा नहीं है। आपकी जो भी फेल हुआ आप उनसे थोड़ा सा पूछिएगा कि यार क्या प्रॉब्लम हो गया था बताओ, तो तुमको बताएगा वो कि देखो मेरा आर में थोड़ा मेरे को समझ में कम आ रहा था, या फिर हो सकता है exam टाइम में हम नर्वस हो गए थे, exam टाइम में मेरा लैपटॉप वगैरह कोई भी टेक्निकल ग्लिच देखो आता ही है, फाइव परसेंट लोगों का टेक्निकल ग्लिच होता ही है exam में, बीच में लैपटॉप रुक जाना। आज सौ लोग exam दे रहे हैं, क्या प्रोबेबिलिटी कि तुम्हारा लैपटॉप रुक जाएगा exam के बीच में? बहुत बहुत आ, बहुत प्रोबेबल है। टेक्निक आज तुम्हारा सौ दिन लैपटॉप ऑन करता है तो चार पांच दिन तो लैपटॉप प्रॉब्लम देगा ही ना। आज मेरा सिस्टम में ही होता, तुम लोग खुद सोच के देखो, आज अगर मान लो मैं सौ दिन अपना सिस्टम ऑन करता हूं तो होता ही है चार पांच दिन प्रॉब्लम। तो उसी हिसाब से सोचो अगर सौ बच्चे एक बार में exam दे रहे हैं तो चार पांच के लैपटॉप में प्रॉब्लम होना स्वाभाविक सा बात है, ठीक है। बट अगर पूरा आर Programming अच्छे से किया जाए, पूरा एमएस वर्ड के टाइपिंग को अच्छे से किए जाए, मेरा जो कंपाइलर है, ठीक है, मेरा जो कंपाइलर है उसको पूरा अच्छे से सॉल्व किया जाए, समरी नोट्स हम लोग आपको देंगे उसको अगर पूरे अच्छे से किया जाए, मैट का सारा बैक क्वेश्चन, मैट के अंदर में आर के कोड्स हैं, मेरे से मत पूछिएगा कि क्या क्या पढ़ना है हम लोग को, मैं आपको बता दे रहा हूं। मैट के अंदर में आर के कोड्स हैं वो सारे, मैट के पीछे का back question, X assignment, X assignment, paper B के लिए वाई असाइनमेंट, हम लोग के मॉक पेपर्स, छह Papers A के, छह Papers B के, ठीक है। अगर फिर भी बच जाए फरवरी का महीना में लगे कि और क्या करें जिससे दिल को संतुष्टि मिले, तो आईआई का पेपर्स, ठीक है। एंड जो इंडियन इंस्टीट्यूट के स्टूडेंट्स हैं उनको तो हम लोग अलग से भेजेंगे ही।
तो ये अगर आपका पूरा हो रहा है, जैसे CS2 का पेपर जो होता है ना, मैं आपको बता रहा हूं, CS2 में आपके साथ क्या होगा कि आप चाहे कितना भी पढ़ लो, फिर भी आपको ऐसा मैं श्योरिटी के संग नहीं बोल सकता कि बेटा तेरा एक बार में हो जाएगा, लेकिन CS1 है वो पेपर, ठीक है। तो एकदम पहला दिन से ही टारगेट रखना है कि ए और बी को साथ में लेके चलेंगे और 10-15 दिन के बाद में हम लोग अपना टाइपिंग का मैं आप लोग को वीडियोस दूंगा, वो आप लोग को पूरा अच्छा से देख के स्टार्ट करना है, ठीक है। So this is basically the whole syllabus. And आपको मैं से पूछेगा कितना पढ़ना पड़ेगा बताइए, तो ये तो बताए नहीं कितना पढ़ना, मैंने गंदा गंदा क्वेरी मेरे को व्हाट्सएप में क्यों भेजते हो, सब क्लास में पूछ लो ना, सब लोग सब, सब लोग शेयर करेंगे। कितना पढ़ना पड़ेगा हम बता रहे हैं, डेली 4 घंटा पढ़ना पड़ेगा। कितना दिन पढ़ना पड़ेगा, 120 दिन पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो ये सारा चीज जो है ध्यान से इसको करके हम लोग को करना है, ठीक है। So this was basically small introduction.